हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है इस राफिल स्टडी में आज के इस वीडियो में हम लोग बहतरीन तरीका से सर्वसमीका का परयोग करना सिखेंगे सर्वसमीका का परयोग करकर बीजगनीत के सवाल को बेसिक से बेसिक तरीका से हम हल करना सिखेंगे हमने यहां पर 2 सवाल लिया है एक सवाल मैं हल करूंगा और एक सवाल आपको हममक के रूपपे दूँगा ताकि आप अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर सके तो पहला सवाल है दूस्तों 2X प्लॉस 3 का होल क्यूव तो पहला सवाल हम लिएते हैं सवाल है दो एक्स प्लॉस तीन का होल क्यूब ठीक है हम इसे कई से हल करेंगे सर्वसमिका का परयोग करकर यहां पर दो एक्स प्लॉस तीन है दो एक्स को यह हम यह मानेंगे यहां पर प्लॉस है तो प्लॉस और तीन को भी मानेंगे और इसका क्या होल क्यूब है तो यह क्या A plus B whole cube बड़ावर होता है दोस्तों A cube plus B cube plus 3 AB bracket में A plus B यह होता है सुत्र फर्मूला A plus B whole cube का A की जगा यहाँ पर 2X है और B की जगा 3 है तो इससे हम इस फर्मूला की रूप में लिख देंगे तो हमारा whole हो जाएगा तो A की जगा क्या है? 2X है और B की जगा 3 है तो पहले क्या लिखेंगे? A cube तो A की जगा 2X है तो 2X का क्या होगा? Q होगा फिर है plus B cube B की जगा क्या है? 3 है तो 3 का Q करेंगे फिर plus है तो plus 3AB है तो दोस्तों ध्यान दीचिए 3AB है तो यहाँ पर देखिए A और B के बीच में कोई चीन नहीं लगा है तो जब कोई चीन नहीं लगा रहाता है तो गुणा का चीन होता है हम 3AB को 3 गुणे A गुणे B भी लिख सकते हैं ठीक है? तो यहाँ पर देखिए 3 गुणे A, A की जगा मान क्या है? 2X है तो यहाँ पर लिखेंगे 2X फिर गुणे B, B की जगा क्या है? 3 तो लिखेंगे यहाँ पर गुणे 3 अब ब्रैकेट में A प्लस B तो A की जगा 2X है और प्लस B की जगा 3 है चलिए अब इसे सरल करेंगे यहाँ पर देखिए 2X क्यूब है यानि 2X को हम 3 बार गुणा करेंगे तो पहले संख्या से संख्या में गुणा करेंगे 2 से 2 में गुणा करेंगे दो दूनी 4 फिर 4 में 2 से गुणा करेंगे तो 8 होगा और X कितनी बार है? एक बार दो बार तीन बार तो क्या होगा एकस क्यूब होगा यानि दो एकस का क्यूब होगा आठ एकस क्यूब दो का क्यूब आठ एकस क्यूब एकस क्यूब फिर यहां पर प्लॉस है तो प्लॉस अब क्या है तीन का क्यूब तो तीन का क्यूब का मतलब क्या होता है कि तीन 3 बार गुन्ना होगा तो गुना करेंगे दूसतों क्या होगा 3 तिया नोह तिया 27 यानि 27 होगा फिर Stress है तो तो पोहले 3 से 2 में गुणा करेंगे, फिर 3 में गुणा करेंगे तो 2 तिया 6, 6 तिया 18, फिर गुणे में Xा है तो क्या होगा? 18 X होगा, संख्या को गुणा करेंगे, पर 18 होगा और गुणे में X फिर ब्रैकेट में है, 2 X plus 3 चलिए लिख लेते हैं अब 8 x cube plus 27 plus यहां पर देखिए 18 x और ब्रैकेट में 2x plus 3 है तो दोस्तों ब्रैकेट के अगारी में यहां पर कोई चीन नहीं है जब कोई चीन नहीं होता है दोस्तों तो गुना का चीन होता है हम 18x से इस ब्रैकेट में गुना करेंगे 2x प्रॉस 3 में गुना करेंगे 18x से पहले 2x में गुना करेंगे फिर 18x से हम 3 में गुना करेंगे तो गुना कर लेते हैं 18 x से हम 2 x में गुणा करेंगे तो पहले संख्या से संख्या में गुणा करेंगे 18 में 2 से गुणा करेंगे तो 18 2 36 होगा फिर x से x में गुणा करेंगे तो x square तो यहाँ पर दोस्तों लिखेंगे 36 x square फिर पलस है तो पलस 18 x से 3 में गुना करेंगे 18 तिया 54 गुने में 1 से एकस लिखेंगे अब धियान देजिए यह इसे यहां तक छोड़ देंगे तब भी हमारा एंसर सही होगा लेकिन हम क्या करेंगे इसे और हल करेंगे हम एकस के घात को बढ़ते या घट्टे करों में लिखेंगे सजा कर तो यह हमारा फाइनल एंसर होगा तो लेते हैं पहुले लिखेंगे 8 x qiq को फिल लिखेंगे पर लौस 36 x square को फिलिखेंगे प्लस 54 x को फिलिखेंगे लास्ट में 27 तो यह जो है इसका final answer होगा ठीक है दोस्तों तो इस परकार हम सर्वसमीका का प्रयोग करकर इस सवाल को हल करेंगे पहला सवाल मैंने हल कर दिया दूसरा सवाल आपके लिए होमक है इसका answer आप comment box में दीजिएगा तो I hope आपको वीडियो समझ आई होगी एदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीचिए